हेलो अब्रिवन, स्वाकत है यूटूब सहेली के आयरवेदा स्पेशल एपिसोड में आयरवेदा का ज्यान, अती प्राचीन ज्यान मैं आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ Every Thursday, स्पेशल एपिसोड होता है, विशेश बाते करते हैं हम महीला स्वास्त पर आयरवेदा से संबंदेद, तो आज के एपिसोड में खास ये है कि आज के टाइम में एक तरीके से देखा जाएं, तो बहुत सारे ऐसी महीलाएं हैं जिनको Fertile Age Group में भी बच्चे दाने में रसॉली, गांठे, फाइब्रोइट्स आरे, फाइब्रोइट्स पांच-छे तरह की होती हैं बहुत तरह की रीजन होते हैं, लेकिन आयरुविदा क्या उसके लिए कोई पुखता तरीका बताता है जिससे की वो ठीक हो सके जड़ से तो कुछ आयरुविदिक आइडियाज, लाइफस्टाइल, टिप्स आज आज आप समझ लें आपके परिवार में भी काम आएगा, क्योंकि मीनोपॉस के बाद भी मीनोपॉस के समय से लेकर आगे तक भी महिलाओं को 40 प्लस महिलाओं को जादा तर ये प्रॉब्लम देखने में आती हैं, तो ये बहुत जादा लोगों के लिए फाइदेबन हो सकता है, फुल प्रूफ आइडियाज हैं, जिनकी वदल जाएं क्योंकि फाइब्रॉइड्स को जनरली ऑपरेशन करने की सलहती जाती है उसके टाइप्स को देखकर, लेकिन जो आज मैं आइडियाज बताऊंगी, उनसे फाइब्रॉइड आगे कभी नहीं होंगे, जो कि ऑपरेशन के बाद वापस वापस हो सकते हैं तो यह आइडिया बहुत अमेजिंग है, आएए हम आगे बढ़ते हैं आशा करते हूँ, आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है मॉर्निंग में खाली पेट जब आप होते हैं, इसी तरीके से शाम को भी आपको एक ड्रिंक लेनी है अगर आपको मॉर्निंग में सुटेबल ना हो तो आप इसे इवनिंग में भी ले सकते हैं बुद्ध ये है कि पेट खाली होना चाहिए ताकि अच्छे से इफेक्ट आए तो ऐसे में दो चीजें, आवला और मॉरिंगा बहुत ही अमेजिंग है आइरवेदिक हर्ब्स हैं ये दोनों ही और मारे आसपास भी बहुत मिल जाती हैं अगर किसी को पाउडर ना मिले तो आप जूस ले सकते हैं आवला मॉरिंगा का जूस आप ऑनलाइन पर्चेस कर सकते हैं अच्छे ऑथेंटिक स्टोर से खरी सकते हैं, और्गनिक होना चाहिए तो एक ग्लास आप पानी ले लिजे, थोड़ा सा गुंबुना कर सकते हैं आप उसको उसमें 3 ग्राम से 4 ग्राम आमला, 3-4 ग्राम मॉरिंगा और 1 ग्राम की लगबग हल्दी आपको लेनी है एकदम से आपका फ्राइब्रोइट लुप्त नहीं हो जाएगा, लेकिन उसका साइज घटने लगेगा, उसकी ग्रोथ रुख जाएगी तो इसको पानी में स्टेर करना मिला लेना है, हलका सबका लनमक भी आट कर सकते हैं और इसको आपको पीना है लेकिन क्या एक इस चीज को करने से फाइब्रोइट पूरी तरह से ठेक हो जाएगा, कुछ चीजें और भी हैं कि अगर आप उसको साथ में ध्यान रखते हैं, जैसे आप खाना खा रहे हैं तो फ़र का रात का ब्रेक्वस्ट कर रहे हैं तो अगर कुछ चीजों को और ध्याब रखें तो फाइब्रोइट बहुत इफेक्टिवली और जल्दी खत्म होने लग जाते हैं, स्ट्रिंग होने लग जाते हैं जैसे फाइब्रोइट बच्चेदानी का संबंध सीवे आपकी आंतों से हैं तो आंतों में हीट यानि कॉंस्टिपेशन अगर है तो आपको प्राब्लम होगी, पित बढ़ा है तो आपको प्राब्लम होगी तो पित रोधी चीजें आपने सुबग खाले पेटी, आमले के जूस आपने लिया है उसको लेकिन constipation को भगाना है तो थोड़ा सलाद, सबजियां, फल इन पे जादा फोकस करें तो raw चीज़ें आप अच्छे से खाएं जिससे कि कब्स आपका खत्म हो जाए पानी अच्छे से पिएं, कपाल भाती जरूर करें ताकि blood circulation improve हो, energize हो आपके organ जो खाने में आप तेल, घी, फैट का यूज़ कर रहे हैं वो कम से कम होना चाहिए और good quality होना चाहिए जैसे आप olive oil का यूज़ कर सकते हैं, walnuts वगर खाएं, जितने seeds हैं, nuts हैं यह आपको बहुत फायदा देंगे क्योंकि इन में protein है, बहुत अच्छे quality का fat है तो यह fat आपको फायदा देगा, बजाए कि जो आपको तलने में, cooking में, जो आम तेल यूज़ करते हैं, उसकी बजाए इसके अलाबा, जितने मोटे अनाज हैं, उनको आप अपना लेगर अपका वज़न जादा है, तो वो भी कम होने लगेगा digestion भी improve हो जाएगा, और आप अंदर से काफी energetic, काफी स्वस्त, काफी अच्छा महसूस करने लग जाएगे liver function भी improve हो जाएगा, अगर आप fiber बढ़ा देंगे तो friends, fibroids के लिए, diet में fiber rich, millet based food आपको खाना है, seeds and nuts ज़रूर ज़रूर खाने है साथ में जो भी junk food है, oily food है, processed food है, तला भूना है, market का उन चीज़ों से आप परहेज करें weight कम करना कई सारे fibroids patients के लिए बहुत बड़ा वर्दान साबित हो जाता है, उससे उनके hormone सुता balance होते हैं और fibroid दिरे-दिरे कम होने लग जाता है, आशा करती हूँ, आपी स्वात खिलाब लेंगे इस वीडियो को देखकर, thanks for watching